तो वस्ट अप गाईज सबसे पहले आप लोग इस वाले AI वीडो को देख लीजिए तो गाईज अगर आपको भी कुछ इसी टाप की AI वीडो को बनाना तो आप लोग को कुछ भी करने की जुरूत नहीं है बस आप लोग को इस वाले वीडो को ना सुरू सले कर लास तक देखना होगा 110% में लिख के देता हों कि आप उस टाप की AI वीडो ऐसे चुटकियों में एडिट कर लेंगे और ये कंपलीट टूटोरियल होने वाला है तो वीडो को आप लोग कंपलीट देख लीजेगा चली वीडो को स्टार्ट कर लेते हैं तो वस्टप गैज इस टाप की AI वीडो बनाने के लिए सबसे पहले आप लोग को सिंपल से Chrome ब्राउजर को ओपन करना होगा और जैसे ही आप लोग Chrome ब्राउजर को ओपन कीजेगा तो आप लोग के सामने कुछ स्ट्राइब के इंटरफेस देखने को मिलेगा और आपका बहुती आसान तरीका बतायेगा तो वीडो को आप लोग कंपलीट देख लीजेगा 110% आप AI वीडो को बना लेगे तो सबसे पहले सिंपल से आप लोग सर्च वाले आइकन पे एक बरी ऐसे क्लिक कीजेगा कर लेने के बाद आप लोग को सर्च करना होगा यहाँ पे क्लिप चैंप और कर लेने के बाद सिंपल से नीचे साइड में सर्च वाले आइकन पर क्लिक करके इसे सर्च कर लीजेगा और आप लोग के सामने कुछ स्टैप की इंटरफेस देखने को मिलेगा तो सबसे पहले आप लोग को यहां पर पहली वेपसाइड को उपन कर लेना होगा जो की इसका ओफिसियल वेपसाइड है तो सिंपल से इस वाले वेपसाइड को आप लोग ओपन कर लीजेगा और जैसे ही आप लोग ओपन कीजेगा तो आप लोग के सामने कुछ स्टैप की इंटरफेस देखने को मिलेगा और वीडियो को आप लोग अच्छी तरीके से और ध्यान से देखिएगा तभी आप वीडियो को बना पाएंगे तो सबसे पहले आप लोग को उपर साइड में यहाँ पर थ्री डॉट के आइकन पर क्लिक करना होगा कर लेने के बाद सिंपल से आप पर डेश्टॉप साइड पर आप लोग ऐसे एक बड़ी कर जीजेगा और क्लिक कर लेने के बाद अगर आप लोग के सामने कुछ इस्टरी की इंटरफेस देखने को मिलेगा और आपका भाई यहाँ पर सारी चीजे बताने वाला कहां से आप स्टोरी को लेकर आएंगे और कैसे आप AI वाईस को कैसे कनवर्ट करेंगे अपने टेक्स से AI वाईस को कैसे कनवर्ट करेंगे सारी चीजे आपको बाई बताएगा तो सबसे पहले आप लोग के सामने यहाँ पे दो आप्सन मिलेगा यहाँ पे try for free एक यहाँ नीचे मिल जाएगा और एक simple से आप उपर भी मिल जाएगा तो दोनों पेसे आप किसी पे भी click कर सकते हैं तो मैं इस वाले पे एक बारी ऐसे click कर दूँगा और जैसे ही आप लोग click कीजेगा तो आप लोग के सामने कुछ this type की interface देखने को मिलेगा इस type की interface मिलेगा तो यहाँ पे आप लोग को अपने account को बनाना होगा और account बनाना बहुत ही आसान है तो simple से आप लोग को यहाँ पे एक option मिलेगा continue with google तो simple से इस वाले options पे एक बारी आप लोग ऐसे click कर दीजेगा जैसे ही आप लोग click कीजेगा तो एगन आप लोग के phone में जितना भी Gmail होगा आप लोग के सामने आ जाएगा तो जिस भी Gmail से आप account को create करना चाते हैं उस Gmail को आप लोग simple से select कर लिजेगा और कर लेने के बाद एगन आप लोग के सामने कुछ type की interface मिलेगा तो यहाँ पे आप लोग continue के icon पे click कर दीजेगा कर लेने के बाद आप लोग के सामने again कुछ type की interface देखने को मिलेगा तो जो भी आप लोग के सामने permission आएगा उसे आप लोग permission को allow कर दीजेगा मैं भी आप लोग simple से allow कर देता हूँ और जैसे ही आप लोग allow कीजेगा तो यह थोड़ा सा यहाँ पे loading लेगा और लेने के बाद आप लोग के सामने कुछ type की interface देखने को मिल जाएगा तो simple से आप लोग यहाँ पे यह वाला option आएगा तो आप लोग उपर side में आप लोग cross के icon पे click करके इसे आप लोग हटा लीजेगा और हटा लेने के बाद कुछ type की interface लेगा मैं थोड़ा सा इसे छोटा कर लेता हूँ तो simply आप लोग को कुछ भी नहीं करना होगा आप लोग को ऐसे मैं थोड़ा सा जूम करके अच्छे तरीके से दिखा देता हूँ create a new video के icon पे आप लोग को एक बारी click करना होगा यहाँ पे आप लोग wait कीजेगा और जैसे ही आप लोग के सामने कुछ इस टाइप की इंटरफेस मिलेगा तो यहाँ पे यह वाला add आएगा यहाँ पे इसे आप लोग skip कर दीजेगा और simple से मैं यहाँ पे न देख सकते कुछ इस टाइप की इंटरफेस मिलेगी तो मैं आप लोग को अच्छे तरीके से बता रहा हूँ तो वीडो को आप लोग अच्छे से देखिएगा तबी आप AI वीडो को बना पाएंगे तो सबसे पहले दोनों finger से ऐसे जूम करना होगा आप लोग को और ऐसे कोने में आना होगा और आने के बाद यहाँ पे record create के options पे आप लोग को create करना होगा क्लिक कर देना होगा तो इस पे आप लोग एक बारी ऐसे क्लिक कर दीजेगा कर लेने के बाद यहाँ पे आप लोग के सामने बहुत सारे options मिलेंगे तो आप लोग को किसी पे भी नई क्लिक करना होगा नीचे आप लोग के सामने एक option लेगा text to speech तो इस पे आप लोग को एक बारी ऐसे tap करना होगा और tap आप लोग जैसे ही कीजेगा तो कुछ इस टाइप की interface आप लोग के सामने देखने को मिलेगा और यहाँ पे थोड़ा सा ये loading लेने में time लगेगा तो आप लोग थोड़ा सा wait कर लीजेगा तो simple से मैं दोनों finger से पकड़के इसे ऐसे चोटा कर लेता हूँ और आप लोग भी ऐसे चोटा कर लीजेगा जैसे ही आप लोग लिकीजेगा तो आप लोग के सामने कुछ इस टाइप की interface देखने को मिलेगा और वीडियो को आप लोग अच्छी तरीके से guys देखिएगा तब ही आप उस टाइप की AI वीडियो को edit कर पाएंगे तो आप लोग को दोनों finger से ऐसे पकड़ के जूम करना होगा और कर लेने के बाद आप लोग के सामने कुछ इस टाइप की interface देखने को मिलेगा मैं थोड़ा सा और जूम कर लेता हूँ ताकि आप लोग को proper समझ में आए क्या मैं बता रहा हूँ तो simple से यहाँ पे आप लोग को एक language का option मिलेगा एक wise का option मिल जाएगा तो simple से और इसके नीचे एक advanced setting का भी options मिलेगा तो सबसे पहले आप लोग को क्या करना होगा अगर आपको हिंदी में AI video को बनाना है तो यहाँ पे जहाँ पे language लिखा है इसके नीचे एक English लिखा होगा तो इस पे एक बरी आप लोग ऐसे टैप कीजेगा तो आप लोग ऐसे scroll कर लिजेगा scroll कर लेने गवाद थोड़ा सा आप लोग नीचे आईएगा तो यहाँ पे हिंदी इंडिया करके एक option मिलेगा तो simple से आप लोग यहाँ से select कर लिजेगा और कर लेने के बाद इसके नीचे आप लोग को एक wise का भी option मिलेगा तो simple से इस wise वाले options पे एक बरी आप लोग टैप कीजेगा और tap कर लेने के बाद यहाँ पे हिंदी इंडिया के नीचे दो options मिलेगे एक मधूर का option मिलेगा एक स्वरा का option मिलेगा अगर आप male फीमेल दोनों यहाँ पे wise को बना सकते अगर आपको male में बनाना है न तो यहाँ पे मधूरा पे click करना होगा अगर आपको female में अपनी AI वीडियो को बनाना है तो आपको second वाले options पे click करना होगा तो मुझे male में बनाना है तो मैं simple से यहाँ पे पहले वाले options पे ऐसे click कर दूँगा और कर लेने के बाद simple से आप लोग को इसके नीचे एक advanced setting का भी options मिलेगा तो advanced setting के icon पे एक बरी आप लोग ऐसे click कीजेगा यहाँ पे इसकी duration है गाईच अगर आप अपनी AI वीडियो को जल्दी जल्दी बुलवाना चाहते हैं तो इसे आप पे जो यह pace है ना इसे आप लोग बढ़ा दीजेगा और कम कर लेने के बाद simple से आप लोग को कुछ भी करने की जुरुत नहीं है आपका जो भी script है ना जो भी AI से बुलवाना चाहते हैं नीचे side में यहाँ पे आप लोग को लिखना होगा जैसे कि मैं आप लोग को example के लिए बता दूँ कि मैं कोई भी एक ले लेता हूँ यहाँ पे साहरी और उसे बुलवा के आप लोग को दिखा देता हूँ और आप लोग को यहाँ पे अपने पूरे script लिखना होगा तो मैं simple से क्या करूँगा ना यहाँ से ऐसे बैक आऊँगा और बैक आने के मद मैं यहाँ से simple से google app को open करूँगा और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हिंदी साहरी मैं यहाँ पे हिंदी साहरी लिख देता हूँ और आप लोग भी ऐसे लिख दीजेगा लिख लेने के बाद मैं यहाँ पे सर्च कर देता हूँ और आप लोग भी कुछ भी motivation कहानी भी यहां से ले सकते हैं मैं थोड़ा सा यहां पर एक Siree को ले लेता हूँ और आप लोग भी ले लीजिएगा अच्छे तरीके से तो यहां पर देख सेकते हैं यह वाला Siree मैं ले लेता हूँ पहले मैं इसे simple से ऐसे hold करकी इसे मैं यहां से copy कर लूँगा और आप लोग भी इसे copy कर लीजेगा और यहां से मैं simple से क्या करूँगा ना यहां से copy कर लूँगा और copy कर लेने के बाद अगर मैं क्या करूँगा अपने इस यहां पर आ जाऊंगा और हटा लेने के बास simply आप लोग को इसके वाद कुछ भी करने की जुरत नहीं है आप लोग को ऐसे scroll करके नीचे आना होगा और नीचे आप लोग आईएगा यहाँ पर आप लोग के सामने एक save का icon बलेगा तो save वाले icon पर आप लोग click कर दीजेगा और थोड़ा सा आप लोग वेड कीजिएगा और यहाँ पर आपका AI वाईस जो है कनमड हो जाएगा सिंपल से आपसे मैं क्या करूँगा ऐसे यहाँ पर आऊँगा दोनों फिंगर से मैं छोटा कर लेता हूँ इसे और यहाँ पर देख सकते इसे आप लोग चला के भी सुन सकते तो मैं चला देता हूँ देख सकते ऐसे आपका AI वीडियो यहाँ पर कनमड हो जाएगा जो भी आपका स्क्रिप्टर आएगा यहाँ पर सेम टू सेम बुलेगा तो इसे यह अभी वीडियो फॉर्मे में है तो सिंपल से आप लोग ऐसे उपर आकी और इसे वीडियो को आप लोग को डाउनलोड करना होगा तो उसके लिए उपर एक्सपोर्ट के आईकेन पे आप लोग एक बर ही टैप कीजेगा टैप कर लेने वाट 1080P को आप लोग सेलेक्ट कर लीजेगा और थोड़ा सा आप यहाँ पर वेट कीजेगा और आपका वीडियो यहाँ पर डाउनलोड होने लगेगा तो देख सकते हैं जब यह 100 हो जाएगा तो आपका वीडियो आपके गैलेरी के अंदर से बो हो जाएगा तो मैं आप लोग को अभी एडिटिंग भी बताने वाला हूँ तो वीडियो में आप लोग बने रहेगा आपका बाई कंपलीट जानकारी देने वाला है तो देख सकते हैं यहां पर आपने वीडियो को ले लीजेगा और लेने के बाद से आपके यहां पर देख सकते हैं पहले से मेरा वाइस है तो मैं इसे स्लेक्ट करके यहां पर डिलेट कर देता हूँ तो simple video से audio को निकालने के लिए आप लोग को यहाँ पे न इस वाले options पे click करना होगा videos and photos वाले icon पे click कर दीजेगा अभी हम लोगों ने जिस video को अभी हम लोगों ने save किया था न हम वहाँ से तो उस video को हम लोग यहाँ से ले लेंगे और लेने के बाद आप लोगों का वीडियो यहाँ पे आ जाएगा तो नीचे side में आप लोग ऐसे scroll करके आईएगा और आप लोग को ही सामने एक extractor ID का option मिलेगा तो इस पे एक बड़ी टैप कर दीजेगा और इस video को select करके इसे delete कर दीजेगा लीजे गाईज आप अपने AI वीडियो को बना सकते हैं यहाँ पे मैंने नीचे यह वाला वीडियो लगाया है आप अपने script के हिसाब से वीडियो और फोटोज को use कर सकते हैं तो simple से कुछ step के आप लोग को वीडियो हो जाएगी तो यहाँ से इसे आप लोग export भी कर सकते हैं और आपको वाई सारी चीज़े बता दिये अगर आपको complete इसका editing भी चाहिए AI वीडियो का तो मुझे comment कर दीजेगा 100% में second part लेकर आउंगा